Hello students, tough time is going and I pray God to keep you all healthy and safe. Okay, uh, today our next topic in this video is types of solids. Uh, last video में हमने characteristics of solids solid state के बारे में स्टडी किया था कि जो Solid State है उसके पार्टिकल्स के बीच में किस टाइप से अट्रैक्शन होती है, किस कितनी उनके बीच में डिस्टेंस होती है, अरेंजमेंट कैसी होती है पार्टिकल्स की, मूवमेंट कैसी होती है, all these. Okay, and now we will study about types of solids. Solids जो हैं हम जानते हैं कि uh, अलग अलग तरह के Solids हैं, लिक्विड्स हैं या गैसेस हैं, वो अलग अलग टाइप के पार्टिकल्स की बनी हो सकती हैं। एंड these particles may be, जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स हैं, they can be ions, they can be atoms as well as they can be molecules, है ना। तो क्या चीज़ है जो इन पार्टिकल्स, सेम पार्टिकल हैं, अ, अगर मान लो दो सब्सटेंसेज हैं, दो सॉलिड सब्सटेंसेज हैं और दोनों ही एटम्स के बने हुए हैं, एक डिफरेंट टाइप के एटम्स का बना हुआ है और दूसरा डिफरेंट टाइप के एटम्स का बना हुआ है, बट एक क्रिस्टलाइन सॉलिड है और दूसरा अमोर्फस सॉलिड है। तो ऐसा क्यों है, क्या रीज़न है जो कि एटम्स के ही एक सॉलिड को अमोर्फस बनाता है और एटम्स के ही दूसरे सॉलिड को क्रिस्टलाइन बनाता है? तो वो है arrangement of these particles. Arrangement of particles. अगर पार्टिकल्स की अरेंजमेंट एक टाइप की है तो वो क्रिस्टलाइन सॉलिड हो जाएंगे और अगर दूसरे टाइप की है तो वो अमोर्फस सॉलिड हो जाएंगे। Crystalline सॉलिड में एक्चुअली क्या होता है, क्रिस्टलाइन सॉलिड में जो पार्टिकल्स की अरेंजमेंट है that is regular, regular arrangement of particles. In crystalline solid particles show regular arrangement, यानी कि जो उनका ऑर्डर ऑफ अरेंजमेंट है that is regular. Means regular arrangement का यहाँ पर क्या मतलब है, अ, आप अगर मान लो कोई एक सॉलिड ले रहे हैं, ओके, उसको आप हैंड लेंस या फिर मेनली आप माइक्रोस्कोप के नीचे उसको देखते हैं, सॉलिड का एक क्रिस्टल लेते हैं आप, अ, हम एग्जांपल लेते हैं शुगर, है ना, जो शुगर के जो पार्टिकल्स आपको दिखाई देते हैं, आप हाथ में लेते हैं, शुगर का एक पार्टिकल अपने हाथ में लेते हैं, तो वो क्या है, वो है sugar molecule. It means sugar के अंदर जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स हैं they are sugar molecules C twelve H twenty two O eleven. इन मॉलिक्यूल्स की जो शुगर है वो बनी हुई है, और ऐसे कई सारे मॉलिक्यूल्स मिलकर शुगर का एक क्रिस्टल बनाते हैं जो आपको दिखाई दे रहा है। What you are looking is not a sugar particle, not a sugar molecule, that is a crystal of sugar. और उस क्रिस्टल के अंदर कई सारे पार्टिकल्स हैं शुगर के, यानी कि ये मॉलिक्यूल्स हैं ये वाले, ठीक है। अब शुगर के अंदर क्या है, अगर आप इसके एक क्रिस्टल को आप माइक्रोस्कोप के अंडर देखते हैं, फॉर एग्जांपल मैं सिंपली सिर्फ एग्जाम्पल के लिए समझाने के लिए आपको ये डायग्राम सा सिंपल डायग्राम बनाकर दिखा रही हूँ। शुगर के ये एक क्रिस्टल है, उसको आप माइक्रोस्कोप के नीचे देख रहे हैं, ठीक है। आपने उस इसका ये वाला पार्ट देखा माइक्रोस्कोप में, ठीक है, मैग्नीफाई करके आप उस मॉलिक्यूल का, उस क्रिस्टल का ये वाला पार्ट देखते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको शुगर के मॉलिक्यूल्स की कुछ स्पेसिफिक अरेंजमेंट दिखाई दी, ओके। आप थोड़ी सी डिस्टेंस पर जाइए, अपना माइक्रोस्कोप जो है उसकी पोजीशन को चेंज कर लीजिए, यहाँ पर ले आइए, तो आप देखेंगे कि यहाँ पर भी पार्टिकल्स की अरेंजमेंट सेम है, ठीक है। फिर आप थोड़ी सी और डिस्टेंस आगे मूव करते हैं तो यहाँ भी पार्टिकल्स की अरेंजमेंट सेम है। इसी तरह से आप कितने भी दूर चले जाएं, ये जो ओरिजिनल आपने स्टार्टिंग में जो फर्स्ट पोजीशन थी माइक्रोस्कोप की क्रिस्टल पर, वहाँ से आप कितने भी दूर चले जाएं, चाहे आप यहाँ एंड पर चले जाएं, आपको जो शुगर मॉलिक्यूल्स की अरेंजमेंट है इस क्रिस्टल में वो सेम दिखाई देती है। तो इस टाइप की जो अरेंजमेंट है it is known as ordered arrangement या ऑर्डरली अरेंजमेंट या रेगुलर अरेंजमेंट, ठीक है। और ये जो अरेंजमेंट जो कि काफ़ी दूर तक चलती है, इस टाइप का जो पैटर्न होता है, ये जो ऑर्डर है अरेंजमेंट का, it is termed as long range order. तो जो Crystalline Solids है उनमें जो अरेंजमेंट है that show long range order. Okay, crystalline solids show regular arrangement of particles, या हम कह सकते हैं they show orderly arrangement of particles. Particles की जो अरेंजमेंट क्रिस्टल के एक पार्ट में है वही अरेंजमेंट उसके किसी भी पार्ट में आप चले जाओ, उस फर्स्ट वाले पार्ट से कितनी भी दूर चले जाओ, आपको सेम अरेंजमेंट उन पार्टिकल्स की उसमें दिखाई देगी, ठीक है। तो ये जो है इसे हम कहते हैं लॉन्ग रेंज ऑर्डर, कि जो ऑर्डर है, ये जो ऑर्डर है अरेंजमेंट का वो काफ़ी दूर तक सेम चलता है, ठीक है। तो क्रिस्टलाइन में ऐसा होता है। और क्रिस्टल्स के एग्जाम्पल, जैसे मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया है शुगर, ये क्रिस्टलाइन सॉलिड है। कॉमन सॉल्ट, ये भी एक क्रिस्टलाइन सॉलिड है। एक क्वार्ट्स सब्सटेंस है, वो भी क्रिस्टलाइन सॉलिड है। फॉर्मूला है इसका एस आई ओ टू, ये मॉलिक्यूल्स का बना हुआ है। इसके जो पार्टिकल्स हैं, constituent particles, they are silica molecules, S I O two molecules, ठीक है। तो इसमें अगर हम एक और दूसरे टाइप का क्वार्ट्स है जिसको हम बोलते हैं क्वार्ट्स ग्लास, क्वार्ट्स ग्लास, ये तो सिंपल क्वार्ट्स है, ठीक है। अगर हम क्वार्ट्स ग्लास को देखें तो ये किस टाइप का सॉलिड है, it is Amorphous solid. अगर मैं बात कर रही हूँ सिंपल क्वार्ट्स की, तो वो जो है वो Crystalline Solids है। लेकिन अगर मैं बात कर रही हूँ क्वार्ट्ज ग्लास की तो वो Amorphous Solids है। इसके भी जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स हैं वो क्या हैं, वो हैं S I O two molecules, लेकिन उनकी अरेंजमेंट डिफर कर रही है। अरेंजमेंट कैसे डिफर कर रही है, तो उसके लिए आप ये एक सिंपल सा डायग्राम देखिए कि ये जो है ये डायग्राम है क्वार्ट्ज का और ये है क्वार्ट्ज ग्लास का। यहाँ आप देखिए कि आपको बिल्कुल सिमिलर अरेंजमेंट दिखाई देगी, आपको हेक्सागोनल यूनिट्स दिखाई दे रही हैं, ये हेक्सागन है, ये हेक्सागन है, ये हेक्सागन है, हेक्सागोनल यूनिट्स हैं और उन हेक्सागन के अंदर भी जो पार्टिकल्स हैं ब्लू और रेड में जो आपको दिखाई दे रहे हैं बिल्कुल सेम तरह का पैटर्न वो बना रहे हैं। लेकिन अगर आप इस वाले डायग्राम पर मूव करते हैं जो कि क्वार्ट्ज ग्लास का है, यहाँ आप देखो कोई रेगुलर पैटर्न आपको नहीं दिखाई दे रहा है। जो ये सिंगल सिंगल जो ये रिंग्स बने हुए हैं वो कोई है, ऐसा नहीं है कि सभी के सभी हेक्सागोनल है या सभी के सभी पेंटागोनल है या ऑक्टागोनल है, ऐसा कुछ नहीं है, सब अलग-अलग टाइप से है। ठीक है, ऐसा भी हो सकता है कि आपको किसी एक पार्ट में सेम टाइप की अरेंजमेंट थोड़ी सी दिखाई दे जाए। एक्चुअल में क्या होता है Amorphous Solids में, it is Amorphous Solid. Amorphous Solid में जैसे मान लो कि ये मैं एक पार्ट, ये आपने डायग्राम देख ही रहे हो, मान लो मैं आपको ये एक और डायग्राम बनाकर दिखाती हूँ, बहुत ही सिंपल, अ, सिर्फ आपको समझाने के लिए ही है, कोई इसका एग्जिस्टेंस नहीं है इस टाइप के डायग्राम का। मान लो ये वाला जो पार्ट है, ठीक है, यहाँ पर रेगुलर अरेंजमेंट है, यहाँ पर भी रेगुलर अरेंजमेंट है, यहाँ पर भी रेगुलर अरेंजमेंट है। ठीक है, Amorphous Solids के बारे में बात कर रही हूँ मैं यहाँ। Amorphous Solids में क्या है, किसी किसी पार्ट में रेगुलर अरेंजमेंट हो सकती है, ठीक है, ऑर्डरली अरेंजमेंट हो सकती है किसी किसी पार्ट में, लेकिन जो बीच के पार्ट्स हैं वो सभी डिसऑर्डर्ड होंगे। ये जो सारा पार्ट आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ जो पार्टिकल्स की अरेंजमेंट है that is disordered. ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ जो ऑर्डर की रेंज है, जो रेगुलर ऑर्डर की रेंज है वो क्या है, वो काफ़ी छोटी सी है, है ना। यहाँ आपने क्या देखा, इसमें मैंने आपको क्या बताया कि जो ऑर्डर दिखाई दे रहा है अरेंजमेंट का, पार्टिकल्स की अरेंजमेंट का जो ऑर्डर है, जो फॉर्म है, वो काफ़ी दूर तक सेम चलता है। इसलिए हमने इस, इस अरेंजमेंट को क्या बोला, लॉन्ग रेंज ऑर्डर, है ना। लेकिन Amorphous Solids में हम क्या देख रहे हैं, Amorphous Solids में जो ऑर्डर है अरेंजमेंट का वो काफ़ी थोड़ी सी डिस्टेंस के लिए आपको दिखाई देगा और बीच-बीच में आपको डिसऑर्डर्ड अरेंजमेंट दिखाई देगी। तो हम कहते हैं कि जो Amorphous Solids हैं, Amorphous Solids show short range order, I think आपको शॉर्ट रेंज ऑर्डर और लॉन्ग रेंज ऑर्डर का मीनिंग समझ आ गया होगा। लॉन्ग रेंज ऑर्डर क्या है? लॉन्ग रेंज ऑर्डर का मतलब है कि regular regular pattern of arrangement of particles या orderly arrangement of particles which is repeated periodically. Periodically means equal intervals के बाद सेम अरेंजमेंट आपको दिखाई देगी पूरे के पूरे क्रिस्टल में। ओके, इसकी एक डेफिनेशन अगर आप अपने वर्ड्स में भी आप इसको लिख सकते हो। What is long range order? Long range order means orderly arrangement of particles over the entire crystal which repeat itself periodically. Okay, NCERT की बुक में भी आपको क्लियर ये मिल जाएगी लॉन्ग रेंज ऑर्डर की डेफिनेशन और शॉर्ट रेंज ऑर्डर की definition. The orderly arrangement repeat itself, do not repeat itself. Orderly arrangement जो है वो अपने आप को रिपीट नहीं करती है। It is located over short areas and between these areas, between these जो फॉर्म्स हैं, there is disordered arrangement. Okay, तो ये डिफरेंस है, जो ये पॉइंट्स हैं जो कि एक सॉलिड को तो क्रिस्टलाइन बना देते हैं और दूसरे सॉलिड को अमोफस बना देते हैं। That is their particles arrangement. ठीक है, पार्टिकल्स की जो अरेंजमेंट है उसी के कारण एक सॉलिड हम देख रहे हैं वो क्रिस्टलाइन है, उसके तो हमें क्रिस्टल्स दिखाई दे रहे हैं, यानी कि एक खास शेप के हमें उसके पार्टिकल्स दिखाई दे रहे हैं बड़े, जबकि दूसरा सॉलिड है उसके पार्टिकल्स की कोई खास शेप नहीं है, and that is amorphous solid. <coughs> Okay, इसका एग्जाम्पल मैंने आपको बताया है, क्वार्ट्ज ग्लास है, ऐसे ही रबड़ है, प्लास्टिक है, या सिंपल कांच भी आप कह सकते हो। ठीक है, ये सभी क्या हैं, ये अमोफस सॉलिड हैं। जब हम इनको कूल करते हैं, क्योंकि जो क्रिस्टलाइन सॉलिड है उसको भी हम उसके कंसनट्रेट सॉल्यूशन से क्रिस्टल्स निका बनाया जा बनाए जाते हैं, क्रिस्टलाइजेशन की जाती है। ऐसे ही जब रबड़ का लिक्विड सॉल्यूशन है हमारे पास, कंसनट्रेट सॉल्यूशन है, तो जब वो सॉलिडिफाई होता है तो हमें उसके क्रिस्टल्स नहीं मिलते हैं। ठीक है, हमें उसके जो पार्टिकल्स मिलते हैं वो किसी खास शेप के नहीं होते हैं, वो क्रिस्टल्स नहीं बनाते हैं, सिंपल सी बात है। जब वो इसका सॉल्यूशन रबड़ का या प्लास्टिक का कंसनट्रेटेड सॉल्यूशन कूल किया जाता है, ठंडा किया जाता है, तो हमें उनके क्रिस्टल्स नहीं मिलते हैं, हमें उनके किसी रेगुलर शेप के पार्टिकल्स नहीं मिलते हैं। ओके, इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट जो इसमें हम देखेंगे वो ये है कि इनके बीच में डिफरेंसेस क्या हैं। क्रिस्टलाइन सॉलिड और अमोफस सॉलिड हमें पता चल गया कि ये क्या होते हैं। अब इनकी अरेंजमेंट के कारण इनमें डिफर तो डिफरेंस तो आएंगे ही आएंगे कि कुछ प्रॉपर्टीज़ की अगर हम बात करें तो क्रिस्टलाइन सॉलिड अलग टाइप की प्रॉपर्टी शो करेगा और अमोर्फस सॉलिड अलग टाइप की प्रॉपर्टी शो करेगा। आप अगर एक दो क्लासेस के बारे में आप सोचिए, दो क्लासेस हैं आपके स्कूल में, ठीक है, मान लीजिए 12th के ही दो सेक्शन हैं, दोनों में बेंचेस लगे हुए हैं। एक जो क्लास है वहाँ पर हर बेंच पर दो स्टूडेंट्स हैं और दूसरी क्लास में ऐसा कुछ नहीं है, कहीं पर दो हैं, किसी पर तीन हैं, बीच बीच में कई बार बच्चे खाली भी छोड़ देते हैं बेंच को, वो खाली रह जाता है बेंच, या कहीं पर एक बच्चा है, कहीं पर तीन है। वो अकॉर्डिंग टू जो कन्वीनियंस है उनकी, उसके अकॉर्डिंग वो अपने आप को मतलब अपनी जगह ले लेते हैं जो स्टूडेंट्स हैं, ठीक है। तो आप के दिमाग में देखते ही आएगा कि जो जिसमें हर बेंच पर दो स्टूडेंट्स हैं, आपको देखते ही लगेगा कि अरे ये तो बहुत ही डिसिप्लिन्ड क्लास है। और दूसरी जो है आपको उसको देखकर क्लियर हो जाएगा कि यहाँ पर पक्का उतना डिसिप्लिन नहीं रहता होगा जितना कि दूसरे वाली क्लास में है। ऑर्डर्ड, ऑर्डरली जो प्लेस्ड क्लास है, अरेंज्ड क्लास है, जितना डिसिप्लिन वहाँ पर है उतना दूसरी में नहीं होगा। आप उसको देखकर ही समझ जाते हैं। बिल्कुल ऐसा ही Solids के लिए भी है। जो क्रिस्टलाइन सॉलिड है, due to their orderly arrangement उनकी प्रॉपर्टीज़ अलग हैं और Amorphous Solids की प्रॉपर्टीज़ अलग हैं क्योंकि उनके पार्टिकल्स की अरेंजमेंट डिसऑर्डर्ड है। ओके, तो अब हम इन डिस्कस करते हैं इनकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं उनमें डिफरेंस स्टडी करते हैं हम। सबसे पहला जो डिफरेंस है, हम डिफरेंसेस की बात कर रहे हैं क्रिस्टलाइन एंड Amorphous Solid में। फर्स्ट पॉइंट जो मैं डिस्कस कर रही हूँ that is melting point. ठीक है, Amorphous Solid और Crystalline Solid के मेल्टिंग पॉइंट में हम डिस्कस कर रहे हैं। तो जो Crystalline Solids हैं they have sharp melting point. What is meant by sharp melting point? For example अगर मैं बात करती हूँ आइस की, that is solid form of water. Ice का जो मेल्टिंग पॉइंट है that is zero degree Celsius या two seventy three point one five degree Kelvin. ठीक है, तो ये है आइस का मेल्टिंग पॉइंट। तो जब आप आइस को बाहर निकालते हैं फ्रीजर में से या आप इसको गर्म करना स्टार्ट करते हैं, जैसे ही टेम्परेचर ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पहुंचता है, राइज करते करते टेम्परेचर ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पहुंचा, तो सारी की सारी आइस अब्रप्टली मेल्ट कर जाती है, एकदम से मेल्ट कर जाती है। ज़्यादा से ज़्यादा अगर उसने टेम्परेचर ज़ीरो डिग्री पर अगर पूरी मेल्ट नहीं हुई तो ज़ीरो से टू थ्री डिग्री के बीच में ये सारी मेल्ट हो जाएगी।
ओके, वैसे मोस्टली जो क्रिस्टलाइन सब्सटेंसेस होते हैं वो अपने मेल्टिंग पॉइंट पर ही पूरा का पूरा मेल्ट हो जाते हैं, लेकिन कई बार जो है उनकी वो थोड़ा सा रेंज ले लेते हैं टेम्परेचर का मेल्ट होने के लिए। नॉर्मली फाइव डिग्री से कम रेंज होगी उनकी, उसी में वो पूरा का पूरा मेल्ट हो जाता है। तो शार्प मेल्टिंग पॉइंट का मतलब ये है कि जैसे ही मेल्टिंग पॉइंट आया सारा का सारा सॉलिड मेल्ट हो जाता है। लेकिन अगर मैं बात करूँ melting point of amorphous solids, तो they melt over a range. Amorphous solids melt over a range. और ये रेंज क्या है? ये रेंज नॉर्मली फाइव डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा की होगी, more than five degree Celsius. यहाँ पर मैं बता देती हूँ आपको, ये it is less than, normally ज़्यादा रेंज नहीं होती है इनकी, लेकिन फिर भी आप मैक्सिमम इतना ले सकते हो कि फाइव डिग्री सेल्सियस से कम की रेंज होगी इनकी मेल्ट होने की Crystalline Solids की। जबकि जो अमोर्फस सॉलिड है वो अगर उसका मेल्टिंग पॉइंट बाय अगर टेन डिग्री सेल्सियस था तो वो फिफ्टीन डिग्री से ऊपर जाकर ही पूरा का पूरा सॉलिड मेल्ट होगा। टेन पर स्टार्ट होगा मेल्ट होना और फिफ्टीन से ऊपर जब टेम्परेचर पहुंच जाएगा, मोर देन फिफ्टीन हो जाएगा, तो वो सारा सॉलिड जाकर मेल्ट होगा। ये Amorphous Solids हैं, ठीक है। तो आपने जो ध्यान रखना है इसमें, तो आप सिर्फ ये ध्यान रखिए इसमें कि crystalline solids have sharp melting point. It means, uh, जो Crystalline Solids हैं they melt abruptly at their melting point, ठीक है, और लिक्विफाई हो जाते हैं वो। Crystalline solids melt abruptly at their melting point. Sharp melting point का मतलब ये है। जबकि amorphous solids melt over a range, और नॉर्मली वो जो रेंज है वो पाँच डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा की ही होती है। ये तो हो गया इनके मेल्टिंग पॉइंट के बारे में, ठीक है। अब जो Amorphous Solids हैं, ये आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप इसको ध्यान रखें कि जो Amorphous Solids हैं ना, इनकी काफ़ी characteristics, characteristics of Amorphous Solids, characteristics of Amorphous Solids are much similar to liquids. इनकी जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो लिक्विड से काफ़ी मैच करती हैं। ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है और यही रीज़न है कि इन्हें सीडो Solids भी कहा जाता है, मीन्स फॉल्स Solids, नकली Solids, ठीक है, या फिर इनको सुपर कूल्ड लिक्विड भी कहा जाता है।
क्योंकि इनकी प्रॉपर्टीज़ लिक्विड से काफ़ी मिलती हैं, इसलिए इनको सुपर कूल्ड लिक्विड्स भी कहा जाता है या फिर इनको विस्कस लिक्विड्स भी कहा जाता है। लिक्विड्स होते हैं ना, अगर वो काफ़ी गाढ़ा है लिक्विड, बहुत गाढ़ा हो जाता है तो वो अमोफस सॉलिड की तरह से बिहेव करने लगता है, या फिर हम ये कह सकते हैं कि अमोफस सॉलिड कई बार गाढ़े लिक्विड की तरह से बिहेव करने लगते हैं, विस्कस लिक्विड की तरह से बिहेव करते करने लगते हैं। तो जो अमोफस सॉलिड है, अब मैं आपको दोबारा से बता देती हूँ कि इनकी काफ़ी सारी जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, स्ट्रक्चरल कैरेक्टरिस्टिक्स मेनली स्ट्रक्चर में ये, ये ध्यान रखना एक पॉइंट यहाँ पर, their structural characteristics are much similar to liquids and so they are also known as super cooled liquids. Two marks में आपका ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है और इसी रीज़न से ही जो Amorphous Solids है they have tendency, they have little tendency to flow. जैसे लिक्विड्स फ्लो करते हैं ना, आपको मैंने फर्स्ट वीडियो में बताया था कि जो लिक्विड्स हैं और गैसेस हैं वो फ्लो करते हैं, यानी कि वो फ्लूइड्स हैं। उसी तरह से ही जो Amorphous Solids हैं उनमें भी थोड़ी सी टेंडेंसी होती है फ्लो करने की, ठीक है। अब इसके कारण आप एक बहुत ही कॉमन सिंपल सा क्वेश्चन है, आपने अगर कभी पुरानी बिल्डिंग्स देखी हों, बहुत पहले की बनी हुई बिल्डिंग्स देखी हों, तो उनके जो शीशे होते हैं, कांच होते हैं जो उनके, वो आपको धुंधले दिखाई देते हैं। और उसका रीज़न क्या है, जो कांच है, सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है, glass panes of ancient buildings, जो पुरानी बिल्डिंग्स के जो कांच होते हैं they appear milky. तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो ग्लास है वो कैसा सॉलिड है, that is amorphous solid. और मैंने आपको ये भी बताया कि Amorphous Solids have structural similarities with liquids, ये भी मैंने आपको बता दिया, जिसके कारण कि वो हैव टेंडेंसी टू फ्लो। ये पॉइंट्स आप अगर इनको साथ मिलाकर करोगे तो आपको अच्छे से याद रहेंगे, इसलिए मैं साथ साथ लिखकर बता रही हूँ। Glass is amorphous solids, amorphous solid है इसलिए उसकी लिक्विड्स के साथ काफ़ी सारी सिमिलैरिटीज़ हैं, स्ट्रक्चरल सिमिलैरिटीज़ हैं, और हमें पता है कि लिक्विड्स जो हैं उनकी टेंडेंसी होती है फ्लो करने की। तो जो अमोफ, जो ग्लास है एंशिएंट बिल्डिंग्स का, जो बहुत पुरानी बिल्डिंग्स हैं बनी हुई, उनका जो कांच है जब उन पर धूप पड़ती है, फिर जब ठंडक हो जाती है, धूप पड़ती है ठंडक हो जाती है, तो वो थोड़ा सा जो ऊपर वाला पार्ट है वो क्रिस्टलाइन बन जाता है, थोड़ा सा उसमें क्रिस्टलाइन बिहेवियर आ जाता है, क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर आ जाता है।
और वो लिक्विड जैसी प्रॉपर्टी होने के कारण वो थोड़ा सा फ्लो करके, अब फ्लो करेगी चीज़ तो ऑटोमेटिकली कहाँ जाएगी, नीचे की तरफ जाएगी, तो वो नीचे आ जाता है और नीचे से वो थोड़ा सा मोटा हो जाता है, ऊपर से पतला, जिसके कारण कि वो थोड़ा सा हमें धुंधला दिखाई देने लग जाता है। पुरानी बिल्डिंग्स के जो कांच होते हैं वो आ, कांच हमें पता है अमोर्फस सॉलिड है, उसमें थोड़ी सी टेंडेंसी है फ्लो करने की। जब वो बार बार दिन में धूप पड़ती है तो गर्म होता है, फिर ठंडा होता है, गर्म होता है, ठंडा होता है, तो उसके कारण वो फ्लो करता है और इसलिए वो हमें धुंधला दिखाई देता है, मिल्की दिखाई देता है, ठीक है। और इसलिए हम कहते हैं कि जो Amorphous Solids हैं वो ट्रू Solids नहीं है, वो सीडो Solids हैं। आपको ये ध्यान रखना है ज़रूर। और जो Crystalline Solids हैं, Crystalline Solids जो हैं वो ट्रू Solids हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगर आपका वन मार्क में क्वेश्चन पूछा जाता है कि what which type of solids are termed as true solids, तो वो है Crystalline Solids, and which type of solids are pseudo solids, they are Amorphous Solids. Okay, <coughs> इसके बाद जो नेक्स्ट प्रॉपर्टी आती है, नेक्स्ट जो डिफरेंस आता है वो है आइसोट्रोपी या एनाइसोट्रोपी। आइसोट्रोपी एंड एनाइसोट्रोपी। अब इसका क्या मतलब है कि जो आपको ये ध्यान रखना है कि जो Crystalline Solids हैं उनकी क्या प्रॉपर्टी है, ये they are anisotropic. Anisotropic means they have different value of, ये आपको एनाइसोट्रोपी की डेफिनेशन ध्यान रखनी है। Anisotropy is the phenomenon in which the crystalline solids have different value of some physical properties like refractive index. They have different value of some physical properties in different directions. अगर आप अलग-अलग डायरेक्शन में उनकी प्रॉपर्टीज़ को, इन फिजिकल प्रॉपर्टीज़ को मेज़र करते हो तो उनकी वैल्यू अलग-अलग आएगी। लेकिन Amorphous Solids में ऐसा नहीं है। Amorphous Solids कैसे हैं? Amorphous Solids are isotropic in nature, ठीक है। अब क्या होता है कि जो, अ, Crystalline Solids हैं,
Crystalline Solids में पार्टिकल की अरेंजमेंट जो है वो फिक्स है, ऑर्डर्ड है, ठीक है, वो चेंज नहीं होती है। तो जो अरेंजमेंट आपको, अगर आप डायरेक्शन चेंज करके देखते हो, एक डायरेक्शन में आपको पार्टिकल्स जो है उनकी, आ, आप उस डायरेक्शन में चलते हो तो पार्टिकल्स आपको अलग तरह से दिखाई देंगे, दूसरी डायरेक्शन में पार्टिकल्स आपको अलग तरह से दिखाई देंगे, ठीक है। तो उसके कारण प्रॉपर्टीज़ की वैल्यू में डिफर, डिफरेंस आ जाएगा। लेकिन Amorphous Solids में क्या होता है, पार्टिकल की कोई रेगुलर अरेंजमेंट है ही नहीं। आप किसी भी डायरेक्शन में जाते हैं तो अलग-अलग अरेंजमेंट होने के कारण अलग-अलग पार्ट की फिजिकल प्रॉपर्टी की वैल्यू अलग अलग होगी और जब हम उन वैल्यूज़ को टोटल करते हैं, ऐड करते हैं, तो उनकी टोटल या नेट वैल्यू जो है वो सेम आ जाती है। ठीक है, तो ये हम एक सिंपल डायग्राम से समझते हैं।
अब देखिए इसमें ये एक क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर है। आप अगर, अगर, <clears throat> अगर आप अभी ये दो डायरेक्शंस ना देखें, ए बी और सी डी, सिंपल आप स्ट्रक्चर देखिए इस सॉलिड का। इसके अंदर जो ब्लू पार्टिकल्स हैं उनकी अरेंजमेंट फिक्स है, पूरे क्रिस्टल में सेम चल रही है, और जो रेड पार्टिकल्स हैं उनकी अरेंजमेंट भी सेम चल रही है। तो पार्टिकल्स की अरेंजमेंट क्या है, ऑर्डरली अरेंजमेंट है, क्रिस्टलाइन है ये, तो इसलिए ऑर्डरली अरेंजमेंट है पार्टिकल्स की। तो अगर आप ए बी डायरेक्शन में देखते हैं, अब हम सिर्फ डायरेक्शन को देखें, ए बी डायरेक्शन में देखोगे तो आपको एक तरफ दिखाई दे रहे हैं सारे ब्लू वाले पार्टिकल्स और एक तरफ दिखाई दे रहे हैं रेड पार्टिकल्स। तो मान लो यहाँ पर हमारी फिजिकल प्रॉपर्टी है कोई, जैसे कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, ठीक है, या फिर इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी है, उसकी वैल्यू हमारे पास आ गई यहाँ पर एक्स, ठीक है, ये हमारी वैल्यू आ गई प्रॉपर्टी की। अब हम चलते हैं इस डायरेक्शन को छोड़कर, अब हम अपनी जो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी है वो मेज़र करते हैं इस डायरेक्शन में, सी डी डायरेक्शन में। तो सी डी डायरेक्शन में आप देखो पार्टिकल्स की अरेंजमेंट, इस लाइन के एक तरफ अरेंजमेंट कैसी है, एक रेड पार्टिकल, एक blue, red blue, red blue, इस तरह से, और दूसरी तरफ भी बिल्कुल ऐसे है। जबकि ए बी डायरेक्शन में क्या था, एक तरफ सारे के सारे, इस लाइन के एक तरफ सभी ब्लू पार्टिकल्स है, दूसरी तरफ सभी रेड पार्टिकल्स। तो अलग-अलग टाइप की अरेंजमेंट हमें अलग-अलग डायरेक्शंस में, चाहे पार्टिकल्स की अरेंजमेंट पूरे क्रिस्टल में ऑर्डर्ड है, सिमिलर अरेंजमेंट है, लेकिन डायरेक्शन चेंज होने पर तो हमें अलग हमें अरेंजमेंट दिखाई देगी ना, डिफरेंट अरेंजमेंट दिखाई देगी। और उसी डिफरेंट अरेंजमेंट के कारण डिफरेंट डायरेक्शंस में अगर हम किसी physical property like refractive index या इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी की वैल्यू मेज़र करते हैं तो वो हमें अलग मिलेगी। ठीक है, तो इस डायरेक्शन में ए बी डायरेक्शन में अगर वो एक्स थी तो सी डी डायरेक्शन में उसकी वैल्यू वाई होगी। ये है एनआइसोट्रोपी। ठीक है, इसलिए जो Crystalline Solids हैं they are anisotropic. लेकिन जो Amorphous Solids हैं उनमें ऐसा नहीं होता है, उनमें लॉन्ग रेंज ऑर्डर नहीं होता है। पार्टिकल्स की जो अरेंजमेंट है वो हर डायरेक्शन में अलग अलग, हर डायरेक्शन में पूरे जो क्रिस्ट, जो पा-, उसका पार्टिकल है, जो Amorphous Solids हैं उनके अंदर पार्टिकल्स की अरेंजमेंट आपको डिफरेंट मिलेगी, शॉर्ट रेंज ऑर्डर में मिलेगी। ठीक है, तो अगर हम एक डायरेक्शन में चलते हैं, फॉर एग्जांपल अगर हमारा ये अमोर्फस सॉलिड है, इस डायरेक्शन में अगर हम जा रहे हैं तो अलग-अलग पार्ट में जो वैल्यू है, ये मैं वैल्यू के फॉर्म में दिखा रही हूँ आपको, छोटी बड़ी वैल्यूज़। ठीक है, तो अलग-अलग पार्ट में इस डायरेक्शन में, ए बी डायरेक्शन में अलग अलग पार्ट्स में जो वैल्यूज़ हैं वो अलग अलग आ रही हैं, ठीक है। और अगर मैं इस तरफ चलती हूँ सी डी डायरेक्शन में तो यहाँ पर भी अलग अलग पार्ट में जो वैल्यूज़ हैं वो सेम आ रही हैं, डिफरेंट आ रही हैं। तो अगर हम इन सबको ऐड करते हैं, इन सबको ऐड करते हैं इस डायरेक्शन में और इस डायरेक्शन में इन सबको ऐड करते हैं, तो जो इनका सम है वो इक्वल आएगा। अगर सम इक्वल है means value of property is same in all directions, ठीक है। तो आपको अभी इतना ही समझना है, इसमें ज़्यादा डेप्थ में नहीं जाना है। अगर आपको ये समझ में नहीं आया हो ये पार्ट कि आइसोट्रोपी का मतलब क्या है, तो आप मेरे से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। जितना इलेबरेट करके आपको आपके अंडरस्टैंडिंग के बेस पर मैं इसको समझा सकती थी, मैंने उतना ट्राई किया है। तो फिर भी अगर कहीं पर कुछ छूट गया है, कुछ समझ नहीं आया, तो प्लीज़ आप मेरे से पूछ सकते हो, ठीक है। एक बार दोबारा से बता देती हूँ, I think anisotropy तो आपको समझ आ गई होगी इस डायग्राम से। आइसोट्रोपी में क्या है कि पार्टिकल्स की अरेंजमेंट ऑर्डरली नहीं है, शॉर्ट रेंज ऑर्डर है, तो कहीं पर अरेंजमेंट अलग है, कहीं दूसरे पार्ट में अरेंजमेंट अलग है पार्टिकल्स की। इसलिए जब हम अलग अलग डायरेक्शन में किसी प्रॉपर्टी की वैल्यू फाइंड करते हैं और हम उनको पार्ट्स में डिवाइड कर लें, पार्ट्स में क्यों डिवाइड कर रहे हैं? क्योंकि हर पार्ट में अरेंजमेंट अलग है। इस पार्ट में अरेंजमेंट अलग थी पार्टिकल की तो वैल्यू ये आई, इस पार्ट में अलग थी तो वैल्यू ये आई, और इस पार्ट में ये थी तो वैल्यू अलग आई, ठीक है। अलग अलग अरेंजमेंट थी तो वैल्यू भी अलग अलग आएगी। लेकिन जब हम उसको ऐड करते हैं और फिर जब हम सी डी डायरेक्शन में चलते हैं तो वहाँ भी सेम हो रहा है और उन सबको ऐड करते हैं हम, तो हमें दोनों की टोटल वैल्यू सेम मिलती है। इसलिए जो Amorphous Solids हैं उनमें value of physical properties in different directions comes out to be same. Okay, तो इसके बाद हम इसमें जो डिफरेंसेस हैं थोड़ा सा और करते हैं, जो हमारे Amorphous Solids हैं और Crystalline Solids हैं, ठीक है। एक और इनकी प्रॉपर्टी है, थर्ड प्रॉपर्टी, क्लीवेज प्रॉपर्टी, ठीक है। ये क्लीवेज प्रॉपर्टी क्या है? क्लीवेज जैसा कि नाम से ही है कि काटना, क्लीव करना उसको, ठीक है, पार्ट्स में डिवाइड करना। अगर एक मैं सिंपल एग्जांपल ले रही जो हम, जो सभी बच्चे I think जब छोटे होते हैं, छोटी क्लासेस में होते हैं, कम एज के होते हैं, तो वो सभी करते हैं ऐसा कि उनके पास इरेज़र होता है। नॉर्मली बच्चों के पास इरेज़र है तो मान लो इस शेप का है, इस साइज़ का है, ठीक है। तो बच्चे क्या करते हैं कि हम वो खेल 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 में ही उसको दो टुकड़ों में डिवाइड कर देते हैं। तो अगर आप हाथ से दो टुकड़ों में डिवाइड ना कर कर उसको एक शार्प ब्लेड से, बच्चे हैं तो ब्लेड से तो नहीं खेलेंगे, ब्लेड यूज़ नहीं करेंगे, लेकिन आप अब ट्राई कर सकते हैं उसी सेम चीज़ को शार्प ब्लेड या नाइफ़ से। अगर आप किसी शार्प ब्लेड या शार्प नाइफ़ से इसको काटने की कोशिश करते हैं तो आपको जो इसके दो पार्ट्स होंगे, ये वाली सरफेस जो है ये स्मूथ है, जो आपने मार्केट से ख़रीदी थी तो आपको स्मूथ मिली थी, लेकिन जो आपने चाहे शार्प ब्लेड लिया, बहुत ही सावधानी से आपने काटने की कोशिश की, लेकिन वो आपको ऐसी दिख मिलेगी, ये जो आपको पार्ट है, ये जो आपको सरफेस मिली है, it is not smooth surface, है ना। आप करके देख सकते हैं, बहुत ही सिंपल है। तो रबड़ क्या है, मैंने आपको बताया रबड़ इज़ अमोफस सॉलिड। तो जब हम किसी भी अमोफस सॉलिड को शार्प ब्लेड या शार्प नाइफ से कट करते हैं तो वो हमें क्लीन सरफेस नहीं देता है, वो हमें स्मूथ सरफेस नहीं देता है, या हम कहें कि newly generated surfaces are not smooth या, या इरेगुलर, ठीक है। ये तो है अमोफस सॉलिड में। अमोफस Solids में क्या है, we get irregular cleavage. आप एक लाइन में इसको इस तरह से याद कर सकते हैं। अंडरस्टैंडिंग बहुत ज़रूरी है, लेकिन आप लिख उसको एक सेंटेंस में भी सकते हैं कि क्लीवेज प्रॉपर्टी, आपने ये नाम लिखना है प्रॉपर्टी का, और जब आप इसको डिफर करते हैं, डिफरेंस लिखते हैं दोनों में, तो amorphous solids, in amorphous solids we get irregular cleavage, ठीक है। और अगर मैं बात करूं क्रिस्टलाइन सॉलिड की, तो we get smooth cleavage, smooth और प्लेन सरफेस ऑन क्लीवेज, ठीक है। आप इनको एक टेबल बनाकर डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद हम बात करते हैं फोर्थ जो हमारी प्रॉपर्टी है, that is heat of fusion. जो हमारा डिफरेंस है, हम जिसके बारे में बात कर रहे हैं, जिस प्रॉपर्टी को हम डिफर कर रहे हैं दोनों में, that is heat of fusion. Enthalpy, आपने एंथैल्पी के बारे में पढ़ा हुआ है कि जो Amorphous Solids हैं, Amorphous Solids have no definite value of enthalpy of fusion. इसी तरह से लिखते हैं एंथैल्पी ऑफ फ्यूजन को। Amorphous solids have no definite value of enthalpy of fusion, whereas crystalline solids, crystalline solids की जो एंथैल्पी ऑफ फ्यूजन होती है वो डेफिनेट होती है, they have definite enthalpy of fusion, ठीक है। ये है इसकी, अ, नेक्स्ट प्रॉपर्टी। तो यही प्रॉपर्टीज़ हैं जिनमें हम इनको डिफ़र कर सकते हैं। तो इनको आपने अच्छे से, अ, पढ़ना है, समझना है, और अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम होती है तो आप प्लीज़ मेरे से पूछ सकते हो। वैसे आपकी एन सी ई आर टी की बुक में, अ, ये पूरा का पूरा आपको एक टेबल की फॉर्म में टेबुलेट करके दी हुई है इन दोनों के बीच में डिफरेंसेस, और उनमें जो मेन पॉइंट्स चार तो यही हैं, बाकी हम कर चुके हैं इनकी अरेंजमेंट के बारे में पार्टिकल्स की, ठीक है। ये हमने डिफरेंसेस,
यहाँ से स्टार्ट किए थे। <coughs> सॉरी, ठीक है, ये मेल्टिंग पॉइंट एक हमने डिफरेंस किया था मेल्टिंग पॉइंट, एक हमने किया आइसोट्रोपी एंड एनाइसोट्रोपी, और उसके बाद हमने cleavage property and last heat of fusion या एंथैल्पी ऑफ फ्यूज़न। ठीक है, इसके अलावा हम कर चुके हैं कि इनकी जो शेप है या अरेंजमेंट है पार्टिकल्स की, ठीक है, जो Crystalline Solids होते हैं उनकी, अ, मैं इसको भी एक बार आपको बता देती हूँ। फोर्थ जो पॉइंट है वो है arrangement of particles, sorry fifth point, ये हम डिस्कस कर चुके हैं वैसे, लेकिन आप इसको टेबल के फॉर्म में कर सकते हो। Arrangement of particles in crystalline solids, long range order और Amorphous Solids में short range order in amorphous solids. Okay, तो यही कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं इन, आप इनको टैबलेट कर सकते हैं, आप इनको अच्छे से रिवाइज करिए और क्वेश्चंस जो एनसीईआरटी की बुक में साथ-साथ आपको दिए हुए होते हैं आप उनको साथ-साथ लर्न कर सकते हो। ठीक है, तो, अ, जो भी दोनों टाइप के Solids हम देख रहे हैं, चाहे वो Crystalline Solids हैं चाहे Amorphous Solids हैं, दोनों ही काफ़ी, अ, वैल्यूएबल हैं हमारे लिए। हम डेली लाइफ में Amorphous Solids का ज़्यादा यूज़ करते हैं। अगर आप देखोगे कि ज़्यादातर चीज़ें जो हम यूज़ करते हैं डेली लाइफ में बनी हुई या तो प्लास्टिक की हैं या रबड़ की हैं, ठीक है, या कांच की हैं, और ये सभी हमारी लाइफ के एक या दूसरे पार्ट में यूज़ होती ही होती हैं। घर में भी यूज़ होती हैं, घर में तो हैं ही हमारे जो भी मटेरियल्स हम यूज़ कर रहे हैं वो कांच, रबड़ या फिर प्लास्टिक के बने हुए हैं, या कहीं पर भी आप जाते हैं तो इन्हीं की बनी हुई ऑब्जेक्ट्स जो है वो आप ज़्यादा देखते हो। और एक जो बहुत ही इंपॉर्टेंट Amorphous Solid है, अ, वो सिलिकॉन है। सिलिकॉन अमोर्फस फॉर्म में, सिलिकॉन आप जानते हो ये, लेकिन जब ये अमोर्फस फॉर्म में है तो इसका बहुत ही इम्पोर्टेंट यूज़ है। सोलर सेल्स काफ़ी ज़्यादा चल रही हैं आजकल, और सोलर सेल में ये मटेरियल अमोर्फस सिलिकॉन यूज़ होता है। इसके बिना सोलर सेल जो है वो आप ये कह सकते हो कि काम नहीं करती है, इसके बिना वो नहीं बनाई जा सकती है। ठीक है, तो ये बेस्ट फोटोवोल्टिक मटेरियल है और ये हेल्प करता है सनलाइट को इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट करने में। ठीक है, क्योंकि ये सनलाइट को, सनलाइट लाइट को हम फोटो से कहते हैं, ठीक है, और जो है उसको कन्वर्ट करता है इलेक्ट्रिसिटी में, इसलिए जो सिलिकॉन है amorphous silicon is best photovoltaic material.
For converting sunlight into electricity. ठीक है, तो आप इसके बाद जो आपके एनसीईआरटी की बुक में क्वेश्चंस हैं प्लीज़ उन्हें भी ज़रूर करिएगा, क्योंकि एनसीईआरटी के सभी क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। ओके, अच्छे से रिवाइज़ करिए and take care of yourself. Thank you.